Raja sir आपके समक्ष आ गए हैं। आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपके भविष्य से जुड़ा हुआ है। और वैसे बच्चे तो बिल्कुल देख ले जो अभी आईटीआई में दाखिला लिए हैं या 2nd year में अपडेट हुए हैं, तो सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है। यदि आप देख रहे हैं इस वीडियो को तो लास्ट तक देखिए। यदि मेरे चैनल पर आप नए हैं तो इस वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। आज मैं चर्चा करने वाला हूँ कि registration फी कितना लगने वाला, दम स्पष्ट रूप से हम बता रहे हैं। डीजीटी की तरह से मतलब एक जानकारी दिया गया है, उसमें registration फी नहीं लगेगा। registration का कार्य जितना भी होता है वो आपके कॉलेज के द्वारा किया जाता है, ना कि आपको अपडेट करना पड़ेगा, ना आपको किसी कैफे में जाना होगा, ना कंप्यूटर पे बैठ के आपको अपडेट करना पड़ेगा। अब रही बात दो, यदि आप 2nd year में अभी जैसे गए हैं, जैसे 1st year आपका कंप्लीट हो गया है, 2nd year में गए हैं, तो उस परिस्थिति में पैसे लगते हैं, लेकिन पैसे बहुत नेगोशिएट लगते हैं। मतलब यदि आप जनरल ओबीसी है तो 480 रुपया लगता है, और यदि एससी एसटी है तो 213 या 260 के आसपास, मतलब उसका स्लिप भी प्रोवाइड किया जाता है। तो आप बार बार ये पूछ रहे हैं कि जैसे मध्य प्रदेश से, जैसे वहाँ दिल्ली से भी फ़ोन आया था, तो कितना पैसे लगते हैं, तो हम आप लोगों को बता दें कि जब री एडमिशन में जाते हैं, जैसे 2nd year में दाखिला लेते हैं, तो आपको एक छोटा सा अमाउंट लिया जाता है जिसका स्लिप भी दिया जाता है, और उसके एवज में आपका वो पैसा क्या होता है कि जब आप फाइनल करते हैं तो सारा पैसा को जो मतलब ऐड करके जो आपका स्लिप प्रोवाइड किया गया है उस पैसे को ऐड करके फिर पुनः आपके अकाउंट में या पुनः बाई कैश आपको दे दिया जाता है। ठीक है, तो अब उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा registration में और री एडमिशन में, ठीक है ना। तो यदि आप registration के मतलब नाम पे कोई पैसा मांगता है तो बिल्कुल मतलब अवॉइड कीजिए उसको, ठीक है ना। और सबको ये सूचना पहुंचाइए कि डीजीटी की तरफ से वैसा कुछ जानकारी नहीं मिला है, और बहुत सारा जानकारी हम आप, आपको आपको अपडेट करने वाले हैं कि यदि आपको कोई गलत कर रहा है, यदि बलगला रहा है, तो सारा डाटा हम मतलब अपडेट कर देंगे कि कहाँ पे कौन सा कंप्लेन, कहाँ से शिकायत करे, ठीक है ना। तो हम ये नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, तो गाइज बने रहिए। Okay, bye bye.